नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल EXAM SABHA में। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इकोनॉमी का एक और टॉपिक जिसको मनी मल्टीप्लायर बोलते हैं। कई बार आपके एग्जामिनेशन में पूछता भी है, जैसे कि हाल ही में 2019 में मनी मल्टीप्लायर के मल्टीप्लायर के बारे में आपके यूपीएससी के एग्जामिनेशन में प्री में पूछा गया था। तो ये एक इकोनॉमी का बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, इसको कई बार लोग नहीं समझ पाते, उसको समझने का प्रयास करेंगे हम, ठीक है, सरल भाषा में प्रयास करेंगे। तो मनी multiplier, multiplier मतलब क्या होता है कि गुणक होता है, मतलब कि किसी भी चीज़ में लगातार गुणा होता रहे तो उसको मल्टीप्लायर कहते हैं। सामान्य भाषा में आपको ऐसा बताता हूँ, जैसे मान लीजिए आपके पास सौ रुपये हैं, ठीक है, उसको आपने क्या किया, इन्वेस्ट किया कहीं पे, और उसके बाद वो जो है मान लीजिए आपने किसी दूसरे व्यक्ति को दिया जिस जिसको मतलब की ज़रूरत थी, उस पर आपने कुछ टैक्स लिया, टैक्स का मतलब इंटरेस्ट लिया, तो सौ रुपये का आपने कहा कि मुझे दस परसेंट पर ईयर चाहिए। अब वो अगला आदमी क्या करेगा, अगला आदमी पता चला कि वो उसने पंद्रह परसेंट पे किसी को और को उधार दे दिया। तो यही प्रक्रिया अगर चलती जाती है, सोचिए सौ ही रुपया है, लेकिन चार बार पाँच बार लोगों को वो पैसा मिलता चला जाता है। दूसरा आपको एग्जाम्पल मैं देकर समझाना चाहूँगा, जैसे मान लीजिए कोई भी व्यक्ति जब मान लीजिए लोन लेता है, ऐसा, ऐसा समझिए कि कोई भी किसान है वो आपका खेत, खेत में जुताई बुआई के लिए लोन लेता है, एक लाख रुपए का लिया, तो क्या वो पूरा पैसा खर्च कर लेता है? कई बार ऐसा होता है कि उसमें दस हज़ार बीस हज़ार थोड़ा थोड़ा करके निकालता है। तो जो पैसा वो रखा हुआ है बैंक में, तो बैंक उसको चुपचाप ऐसे नहीं रखती है, उसका कुछ पार्ट जो है वो रख करके दूस-, बाकी इन्वेस्ट कर देती है दूसरे जगह पे, दूसरे को लोन दे देती है। तो मतलब पैसे की कीमत सौ रुपया ही है, एक्स रुपया ही है, लेकिन उसका जो मल्टीप्लाई होता चला जाता है, इसी को बोलते हैं मनी मनी multiplier. तो अब मैं थोड़ा सा इसको, अ, पहले डेफिनेशन के द्वारा थोड़ा सा आपको टू the point बताने की प्रयास करूंगा। So phenomena of creating money in economy, ठीक है, विद स्पेसिफिक मनी। आपके पास पैसा उतना ही है, लेकिन आपका जो अर्थव्यवस्था है उसमें पैसे को, लिक्विडिटी को बढ़ाते रहना, ठीक है, लोगों तक एक ट्रांसफ़र करते रहना, उसी को जो मनी क्रिएशन होता है उस फिनोमिना को ही मनी मल्टीप्लायर बोलते हैं। अब जैसे कोई भी कमर्शियल बैंक है, वो क्या करती है, मनी एक्सेप्ट करती है। आप क्या करते हो, आप इनकम करते हो तो मनी जो है बैंक में डाल देते हो, तो वो मनी जो आप बैंक में डालते हो तो क्या आपको क्या लगता है कि बैंक उसको हमेशा रखे रहती है? नहीं रखती। वो क्या करेगी, एक पर्टिकुलर परसेंट रखेगी और बाकी जो है आपका दूसरे जगह पे इन्वेस्ट कर देगी, किसी और को लोन दे देगी, ठीक है, और वो जो लोन है उससे उसको कुछ पैसे इनकम प्राप्त होंगे और आपका पैसा सुरक्षित रहेगा, आपको बाद में दे देगी, ठीक है। इसी तरीके से होता है, इसी को बोलते हैं आपका बैंक के द्वारा जो आपका मनी होता है उसको रखा नहीं जाता, बल्कि उसको ट्रांसफ़र करते रहते हैं लोन के द्वारा। अब जो व्यक्ति लोन लेगा वो मान लीजिए कि कोई भी, अ, बहुत बड़ी बिल्डिंग बना रहा है, ठीक है, या फिर किसी, अ, किसी भी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में कोल माइन में उसने पैसे लगा दिए, तो उससे उसको प्रोडक्शन होगा, तो वो ज़्यादा प्रॉफिट कमाएगा, तो वो बैंक के पैसे लौटा देगा और बैंक आपके पैसे लौटा देगा। तो सोचिए आपका पैसा ही कहाँ कहाँ ट्रांसफर हो रहा है, तो वही है आपका मनी मल्टीप्लाई। मैंने यहाँ पे एक, एक छोटा सा एग्जाम्पल के द्वारा बताने की कोशिश की है। जैसे मान लीजिए आपके पास सौ रुपया है, तो बैंक ने क्या किया, सौ सौ रुपया आपने बैंक में जमा किया, बैंक ने चार रुपया रख लिया, बाकी नाइन्टी सिक्स रुपये दूसरे को लोन दे दिया। अब जो नाइन्टी सिक्स रुपया किसी, अ, अगले आदमी को लोन दिया, उसने एक्स एक्स परसेंटेज रखा और बाकी नाइन्टी सिक्स माइनस एक्स उसने क्या किया, किसी और को दे दिया, ठीक है, वो उसने खर्च कर दिए, जिससे उसको प्रॉफिट होगा। अब नाइन्टी सिक्स माइनस एक्स जिस व्यक्ति को मिला है वह भी यही प्रक्रिया करेगा। तो आप सोचिए सौ रुपया कहाँ कहाँ जा रहा है। तो इस तरीके से फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज, मतलब कि धीरे धीरे करके ये स्टेप बाय स्टेप मल्टीप्लाई होता चला जा रहा है। तो इसी, इसीलिए मैं नीचे लिखा है one and two are the multiplier stage. ये मतलब इसी तरीके से कई स्टेज में हो सकता है, चार स्टेज पाँच स्टेज तक पैसा जा सकता है।
तो कई बार ऐसा होता है कि सौ रुपया जो है वो मार्केट में घूमते घूमते हज़ार रुपये के बराबर हो गया, तो सौ रुपया हज़ार रुपये के बराबर हो गया, इसका मतलब क्या हुआ कि दस गुना वो मल्टीप्लाई हो गया। इसी को मनी multiplier कहते हैं। अब अगर मैथमेटिकल फार्मूला के हिसाब से समझा जाए तो मनी multiplier जो होता है वन बाई are होता है। यहाँ पे आर क्या है? रिक्वायर्ड रिजर्व रेशियो, ठीक है। मतलब कि रिजर्व जो है आपका आरबीआई के द्वारा निर्देश रहता है कि हमेशा बैंकों को एक परसेंटेज जो है, जो पैसे उनको डिपॉजिट किए जाते हैं तो उसका परसेंटेज रखना पड़ता है उनके पास, तो उसको बोलते हैं required reserve ratio. Reserve ratio का मतलब क्या है? ऐसा भी तो हो सकता है कि अगर आज मैंने सौ रुपया बैंक में जमा किया है, मुझे कल जरूरत पड़ जाए तो मैं दस रुपये बीस रुपये ले भी सकता हूँ। तो अगर बैंक पूरे पैसे लोन दे देगी लोगों को तो उसके पास तो कुछ पैसे रहेंगे नहीं, तो वो बैंक बैंकरप्ट हो जाएगी। इसलिए एक पर्टिकुलर रेशियो हमेशा बैंक बचा के रखती है, उसको रिजर्व रेशियो कहते हैं, ठीक है। अब बाकी जो है आपका, इससे ये पता चलता है कि रिजर्व रेशियो जो है वो आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है मनी multiplier के। अगर आरबीआई ने निर्देश दे दिया, अगर आरबीआई चाहती है कि लिक्विडिटी बढ़ेगी, बढ़ना चाहिए, ठीक है, मंदी आ रही है तो लिक्विडिटी बढ़ाना चाहती है, तो वो क्या करेगा कि वो वन मतलब जो आर है अगर उसको बढ़ा, आर आर को कम कर देगा, मतलब कहेगा कि तुम दो परसेंट रखो, तो उसके पास नाइन्टी एट रुपया जो है वो आपका मार्केट में लोन देने के लिए उसके बैंक के पास उपलब्ध रहेगा। लेकिन अगर आरबीआई चाहती है कि पैसा खींचना है, ठीक है, मार्केट से पैसा कम करना है, तो लिक्विडिटी को कम करना है, तो उसके लिए वो क्या करेगा, आर की वैल्यू को बढ़ा देगा। वो क्या करेगा कि पाँच परसेंट आपको रखना अनिवार्य है। अब केवल आप बैंक जो है पंचानवे रुपये ही किसी को दे सकती है। इस तरीके से money multiplier is inversely proportional to R, जो कि रिक्वायर्ड रिजर्व रेशियो है। तो इसीलिए मैंने नीचे लिखा है कि अगर आर बढ़ेगा तो मनी multiplier कम होगा, क्योंकि रिवर्स इसमें आपका रिलेशन है। इसी तरीके से आर अगर कम हो रहा है, इसका मतलब मनी multiplier जो है वो आपका बढ़ रहा है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको मनी multiplier का जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो आपको समझ में आया होगा। मल्टीप्लाई का जनरल मतलब ही यही होता है कि किसी भी, जैसे एक्स रुपया है तो एक्स का फाइव एक्स सेवन एक्स कुछ टाइम साफ हो जाए, ठीक है। तो इस तरीके से मनी multiplier कंप्लीट हुआ। इसी तरह के वीडियोस अगर आप इकोनॉमी के देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपका प्लेलिस्ट होगा, उसमें बहुत से टॉपिक्स हमने कवर किया है। धन्यवाद।